Hello everyone, welcome to Saroj Mishra's YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप परमानेंट टीचर वैकेंसी सर्च कर रहे हैं तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। चार स्टेट से, चार अलग अलग राज्यों से वैकेंसीज आई हुई हैं AzimPremji FoundationSchool से, और सभी के सभी रेगुलर पोस्ट है, मतलब परमानेंट पोस्ट है। सैलरी अच्छी होती है। चार अलग अलग राज्यों की वैकेंसी है तो काफ़ी सारी वैकेंसीज बनेंगी। बीएड है, बीटीसी है, जो भी है आप उसके साथ अप्लाई कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम कवर करेंगे एज, क्वालिफिकेशन, सिलेक्शन क्राइटेरिया वगैरह क्या रहती है। अजीम प्रेमजी जो वैकेंसीज निकलती है उनकी वीडियोस मैं बनाती रहती हूँ, और अभी दो हफ्ते पहले दो कैंडिडेट की मेरे यूट्यूब चैनल से ही AzimPremji Foundation में सिलेक्शन हो गए, तो उनका फीडबैक भी आप ले लें। मैम मैंने AzimPremji Foundation ज्वाइन किया है, आपके वीडियो से ही मुझे जॉब का पता चला था। अप्रॉक्स दो महीने का प्रोसीजर होता है जॉब के लिए और सैलरी तीस हजार से ऊपर रहती है, अबव ही रहता है। रेगुलर जॉब है, रेगुलर जॉब है, परमानेंट है, वो आपको निकालते नहीं है। जिसको सोशल वर्क में इंटरेस्ट है वो बिल्कुल यहाँ आ सकते हैं, बिकॉज ग्राउंड लेवल में गवर्नमेंट स्कूल के साथ में काम करना पड़ता है। थैंक यू मैम। तो तीस हजार क्या ज़्यादा भी देते, चालीस हजार, पैंतालीस हजार भी देते, डिपेंड करता है, ये FRESHER होंगे शायद। इसी तरह एक और कैंडिडेट की, ये टू वीक्स अगो एक कैंडिडेट की सिलेक्शन हुई और एक और कैंडिडेट की सिलेक्शन हुई है, ये नहीं, हाँ, क्योंकि मैंने वीडियो बनाई तो बहुत सारे कैंडिडेट ने अप्लाई किया होगा, तो एक और कैंडिडेट की सिलेक्शन हुई। Thank you so much ma'am for your job oriented information, because of you I have got selected as a resource person. तो यहाँ पे दो वैकेंसीज निकलती हैं, एक रिसोर्स पर्सन की निकलती है और एक जो है teachers की। तो एक कैंडिडेट की रिसोर्स पर्सन में हो गई, एक की टीचर में, और इसके पहले भी जो है कैंडिडेट्स की हुई हैं, वो अभी मुझे मिल नहीं रहे। तो चलिए देख लेते हैं कि क्या वैकेंसीज हैं। तो ये AzimPremji Foundation की ऑफिशियल वेबसाइट है। AzimPremji Foundation जो है ना, जो Sarkari स्कूल हैं उन बच्चों को ही एक तरीके से ट्रेनिंग और पढ़ाने के लिए वो कोलेबोरेशन में Sarkari स्कूल के साथ में काम करते हैं। तो इसीलिए वो कैंडिडेट ने लिखा कि गवर्नमेंट स्कूल के साथ काम करना पड़ेगा, सोशल वर्क टाइप का। फोर्टी फाइव थाउजेंड तक देते, डिपेंड करता है अलग अलग कैंडिडेट के लिए, मिनिमम जो है पैंतीस हजार तो रहता ही है। तो करियर्स पे एक बार क्लिक करके देखते हैं। तो करियर्स में आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखता दिखेगा हमेशा कि अभी कब है इसकी ऑनलाइन नेक्स्ट। तो आपको 18 नवंबर तक जो है लास्ट अप्लाई करना है, जो भी पोस्ट है उन सभी के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। 18 नवंबर तक अप्लाई करना है और 25 नवंबर को जो कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट होंगे, जब भी आता है आप अप्लाई कर दें। 25 नवंबर को उसके लिए जो है ना टेस्ट होंगे, स्कूल teachers के लिए भी और रिसोर्स पर्सन के लिए भी। रिसोर्स पर्सन के भी वीडियो नहीं बना रही हूँ, अलग से बना रही, स्कूल टीचर कवर कर लेते हैं। तो अब इसमें चले आते हैं स्कूल टीचर में कौन कौन से चार राज्य हैं जहां से वैकेंसीज आती है। अब आप थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो रिसोर्स पर्सन अभी मैंने आपको बताया, अभी कवर नहीं करी, दूसरी वीडियो में कवर कर दूंगी। ये भी अच्छा है, इसकी भी सैलरी अच्छी रहती है। स्कूल टीचर वाला जो है ना, to know more and apply for the, इस पर एक बार क्लिक कर लेते हैं। जो कैंडिडेट सिलेक्शन प्रोसेस जानना चाहते हैं वो यहाँ पर दी होती है, तो इसके लिए अलग से मैं वीडियो बनाऊंगी। पहले सिर्फ बता दूं कि कहाँ कहाँ वैकेंसीज हैं। सिलेक्शन प्रोसेस के लिए एक वीडियो सेपरेट बना दी जाएगी, क्योंकि काफ़ी कैंडिडेट के इसमें हो रहे हैं सिलेक्शन, मेरे यूट्यूब चैनल से भी हो रहे हैं। तो क्लिक here यहाँ पर एक बार क्लिक कर लेते हैं, तो पेज ओपन होगी। अब इसमें यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन आप करेंगे तो कहाँ कहाँ पे ओपनिंग रहती है। इसकी डेट पे आपको नहीं जाना, ये डेट कुछ भी लिखा रहता है, बट ये जो चार लोकेशन है यहाँ पर इनकी वैकेंसीज रहती हैं। तो सबसे पहले रहता है उत्तराखंड में। उत्तराखंड में उधम सिंह नगर, उत्तराखंड, इंडिया, उत्तरकाशी में रहता है। और इस पर क्लिक करेंगे, देखेंगे कि क्या क्या वैकेंसीज हैं। दूसरी जो वैकेंसी इनकी रहती है वो है कर्नाटका में, यादगीर कर्नाटका में रहती है इनकी वैकेंसीज। ये जो डेट लिखा है ना इस पर ध्यान नहीं देना, ये डेट कभी कभी लिखा रहता है, इस पर ध्यान नहीं देना है। इन जगहों पे इनकी वैकेंसीज रहती है, आपको अप्लाई कर देना है बस। अब कैसे अप्लाई करना वो मैं बताती हूँ, पहले देख लेते हैं कि देखिए अप्लाई का लिंक भी ओपन हो गया। पहले चार जगह जो कवर कर लेते हैं। तो पहला मैंने आपको बताया उत्तराखंड में एक वैकेंसीज आती है, उत्तराखंड में अप्लाई कर सकते हैं, उत्तरकाशी में। दूसरा जो है कर्नाटका में रहता है जॉब लोकेशन, तो जो साउथ वाले हैं वो कर्नाटका के लिए अप्लाई कर सकते हैं, परमानेंट है तो फिर कहीं भी कहीं से भी अप्लाई करें। तीसरी जो वैकेंसी है वो rajastan टोंक से रहती है हमेशा इनकी वैकेंसीज, और इसके बाद जो है छत्तीसगढ़ से रहती है। तो ये जो डेट है इस पर ध्यान नहीं देना, मैं आपको बार बार बता रही हूँ। यहाँ पर वैकेंसीज इनकी रहती है इन चार जगहों पे हमेशा, क्योंकि क्या होता है कि बहुत लोगों को काम करते करते कुछ और अपॉर्चुनिटी मिल गई तो वो वहाँ चले जाते हैं, छोड़ते रहते हैं लोग। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अभी जैसे उत्तराखंड आपको चेक करना है तो उत्तराखंड पे क्लिक कर लेना है आपको। जॉब डिस्क्रिप्शन में अभी इन्होंने बता के रखा है कि बीएड वाले कर सकते हैं, डीएड वाले कर सकते हैं, डीएलएड वाले कर सकते हैं, दो साल का अगर टीचिंग एक्सपीरियंस और ग्रेजुएट है तो। तो कोई भी ग्रेजुएट है, बीएड है, डीएड है या डीएलएड है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। और फिलहाल जो है तो संस्कृत है, फाइन आर्ट है, और भी नीचे वैकेंसीज देखने को मिलेंगी आपको। तो ये मैंने अभी पहले एक क्लिक करके आपको दिखाया, यहाँ से आप अप्लाई कर देंगे। तो आपके पास जो भी क्वालिफिकेशन है, सीटेट टेट कुछ नहीं चाहिए, अगर आप बीएड या डीएड धारी हैं, डीएलएड धारी है तो आप यहाँ पर से अप्लाई कर सकेंगे। अप्लाई पे क्लिक कर देंगे आप तो अप्लाई के लिए पेज ओपन होगा, ईमेल आईडी, टेलीफोन, सिटी, ये वो आपको भर देना, जिसमें एस्ट्रिक साइन, स्टार साइन रहेगा वो मैंडेटरी रहेगा कॉलम फिल करना। जैसे यहाँ पे देखें कोर्स और डिग्री में यहाँ पे आप देख रहे हैं स्टार मार्क किया तो ये फिल करना ज़रूरी रहेगा। यहाँ पर नहीं है स्टार मार्क तो ये नहीं भी फिल करेंगे तो चलेगा। ऐसे सब कॉलम फिल कर दें, सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा बनते हैं। तो इस तरीके से आपको हर किसी का उत्तराखंड में अप्लाई करना है तो उत्तराखंड में अप्लाई कर दें, कर्नाटका में करना है तो कर्नाटका में कर दें, जहाँ पे अप्लाई करना चाहते कर दें, मल्टीपल जगह भी अप्लाई करना चाहते हैं तो कर दें। अब इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहता है वगैरह रिसोर्स पर्सन के लिए, इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बना देती हूँ। फिलहाल मैंने आपको इतना ही बताया कि आपको पहले वेबसाइट पे आना है, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। लिंक पे क्लिक करें, करियर पे आना है, करियर पे अपॉर्चुनिटीज़ पे क्लिक करना है। अपॉर्चुनिटीज़ पे क्लिक करते ही आपको डेट दिखेगा अप्लाई बाय 18 नवंबर। 18 नवंबर तक लेटेस्ट आप अप्लाई कर दें। 25 नवंबर अगर आप शॉर्टलिस्ट हो गए तो आपको इंटरव्यू के लिए वगैरह आपको बताया जाएगा और आपको कौन-कौन सा लोकेशन है देखने के लिए यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। और आपका सब्जेक्ट है नहीं है उससे कोई मतलब नहीं, आप चुपचाप अप्लाई करके रख दें, उनको ज़रूरत होगी जब तो वो बुला लेते हैं, फिर कोई दिक्कत नहीं। और बहुत सारे कैंडिडेट की यहाँ पे मेरी हो चुकी है सिलेक्शन, तो चांसेस ज़्यादा है। अब रिसोर्स पर्सन के लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगी। दूसरा कैसे सिलेक्शन होती है यहाँ पे, क्या आ, कितने स्टेप्स हैं, इसके लिए अलग से वीडियो किसी और दिन बना दूंगी। तो लिंक के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर लें। आप सभी को बेस्ट विशेस।